स्री शिवाय नमस्तु ब्यावं हरहर महादेव दर्सकों गुरु पुर्णिमा महुत्षव की पर्थम दिन की कता आज समापत हो चुकिये आज की कता किस परकार रही क्या क्या बाते आज गुरु देव ने कता की दुरान बताई आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं जिसने भी आज की कता नई सुनी हो तो इस वीडियो को लाज तक जरूर देखें संपुन कता का रस्तातू आपको इस छोड़ी शी वीडियो के मादेम से सुनने को मिलेगा आज की कता की सुरवात में गुर्देव ने कहा कि अगर आप किसी पास के सिवाले या देवाले में एक लोटा जल चड़ाने जा रहे हो तो ये मत समझना कि आप जा रहे हो जिसके हरते में सिव बस जाते हैं उनको सिव अपने आप अपनी और खींज लेते हैं अगली बात गुर्देव ने कही कि गुरू और परमात्मा में एक अंतर है गुरू भक्ती पकड़वाता है माला पकड़वाता है एक लोटा जल पकड़वाता है और परमात्मा ये सब शुड़वा देता है परमात्मा ये इसलिए करता है क्योंकि अगर मैंने बक्ती दे द जाती है उसी तरह महादेव भी अपने भक्त को एक ना एक दिन ढून ही लेते हैं कि ये मेरा भक्त है इसलिए एक लोटा जल चड़ाते रहो 33 कोटी देवताओं में महादेव एक एसे हैं जो परदोस काल में नंदी पर बैटकर अपने भक्तों को ढूनने के लिए जाते हैं एक बात गुर्देव ने बहुत अची कही कोई जल्दी बनता है कोई लेट बनता है सीव पर जल चड़ाने वाला एक दिन सेट जरू बनता है अगली बात गुर्देव ने कही कि सीव पर जल चड़ाने वाले अपने जीवन में दो बातें जरूर लाएं पली सत्ते और नम्रता साथ हैं गुर्देव ने कहा कि जिस दिन विश्वास और दड़ता के साथ सीव पर जल चड़ाओगे उस दिन आपका काम बन जाएगा तो बाबा उसको भी श्युकार कर लेंगे पांस दिव से ये कता 21 जुलाय तक चलेगी ये कुछ महत्पून बाते थी जो गुर्देव ने आज की कता में बताई है उमीद करता हूं दर्सकों आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी अच्छी लगी हो तो चैनल वो गुंटे अगन के साथ में जरू सब्सक्राइब करें स्रीचिवाई नमत्तू ब्याम हर महादेव